जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। साल 2022 में KGF ने जो तहलका मचाया, KGF के सेकंड पार्ट ने, वो अनमैचेबल था। जिस तरह का क्रेज़ उस मूवी के लिए देखने के लिए मिला था, वैसा क्रेज़ किसी मूवी के लिए देखने के लिए नहीं मिला। ऐसे में जब KGF 2 के एंड क्रेडिट सीन्स में KGF chapter 3 की स्क्रिप्ट दिखाई दी तो हर कोई एक्साइटेड हो गया कि यार आखिर रॉकी भाई करने क्या वाला है, क्योंकि सेकंड पार्ट के आखिर में तो वो मरते हुए दिख रहा था। और अब जो खबर निकल कर आ रही है वो ये है कि KGF का कोई फर्स्ट, सेकंड या थर्ड पार्ट नहीं, बल्कि पूरे 5 पार्ट आएंगे। और सालार के बारे में भी ऐसी इंफॉर्मेशन निकल कर सामने आ रही है जो कि फैंस की क्यूरियोसिटी को बढ़ाने का और अच्छा काम करेगी। प्रशांत नील ने इसमें जिस प्रकार का काम किया है वो जाहिर तौर पर यह बताता है कि दर्शकों के वाजिब माइंड के ऊपर उनकी कितनी अच्छी पकड़ है और किस तरीके से वो अपने प्रोजेक्ट्स को गो थ्रू करते हैं जिससे कि दर्शक उससे जुड़ पाते हैं या फिर यूं कहें हर एक कैरेक्टर से खुद का एक जुड़ाव महसूस करते हैं। KGF 1, KGF 2 की ब्लॉकबस्टर सफलता ने जो इतिहास रचा है वो कोई भी फैन भूल नहीं पाएगा। KGF 1 जितनी बड़ी सक्सेस रही थी उससे भी कहीं ज़्यादा सफलता इसके दूसरे पार्ट को मतलब कि KGF 2 को मिली। फिल्म ने दुनिया भर में 1200 करोड़ से भी ज़्यादा की कमाई करी थी। तभी से फैंस इसके तीसरे पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। KGF 3 की शूटिंग 2025 में शुरू होगी, लेकिन इस बीच इस फ्रेंचाइजी को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई। दरअसल KGF जैसी ब्लॉकबस्टर फ्रेंचाइजी खड़ी करने वाले होम्बले फिल्म्स ने इसे लेकर एक बड़ी अपडेट शेयर करी। बताया गया है KGF को अब एक बॉन्ड सीरीज की तरह बनाया जाएगा और इसके 5 सीक्वल होंगे, लेकिन हर सीक्वल यानी हर पार्ट में एक अलग एक्टर होगा। इसकी जानकारी होम्बले फिल्म्स के फाउंडर और KGF series के प्रोड्यूसर विजय किरगंदूर ने दी। अब देखिए, यहां पर विजय किरगंदूर ने कुछ समय पहले एक इंटरव्यू में ही बताया था कि KGF के 5 सीक्वल में हर पार्ट में एक अलग एक्टर होगा। इससे ये सवाल उठ रहा है कि क्या रॉकी भाई मतलब कि yash इस फ्रेंचाइजी के आने वाले सीक्वल का हिस्सा नहीं होंगे? क्या वो KGF 3 में रहेंगे कि नहीं रहेंगे? तो इसका जवाब है हाँ। ऐसा इसलिए क्योंकि विजय किरगंदूर ने साफ कहा है कि हीरो 5वें पार्ट के बाद बदला जाएगा। yash KGF 1 और KGF 2 का हिस्सा रहे हैं और अब वो तीसरे पार्ट की तैयारियों में लगे हुए हैं। ऐसे में साफ है कि वो अगले 2 पार्ट का भी हिस्सा होंगे। लेकिन विजय किरगंदूर ने इस बात से इनकार नहीं किया है कि yash को रिप्लेस नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि फ्रेंचाइजी फिल्मों में मेन हीरो के बदलने की बहुत संभावना रहती है। मार्वल और डिज्नी की फिल्मों में कुछ पार्ट्स के बाद हीरो या फिर विलन बदल जाते हैं। वहीं इस बीच खबर यह भी आई है कि रॉकी भाई yash का फिल्म सलार में एक कैमियो भी नजर आएगा। इस फिल्म को प्रशांत नील ने ही डायरेक्ट किया है और मजेदार बात यह है कि सलार के डायरेक्टर से लेकर क्रू मेंबर्स तक वही हैं जो KGF 2 का हिस्सा रहे। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि सलार की कहानी कहीं ना कहीं KGF 2 से जुड़ी हुई। एक मीडिया हाउस से बात करने के दौरान इस बारे में बताया गया। जब विजय किरगंदूर से पूछा गया तब उन्होंने बताया कि भले ही डायरेक्टर और क्रू सेम है पर कहानी एकदम अलग है, लेकिन ऐसी चर्चा है कि प्रशांत नील KGF और सलार की दुनिया को जोड़कर एक अपना ही यूनिवर्स बनाना चाहते हैं, ठीक वैसा ही जैसे कि डायरेक्टर लोकेश कनगराज ने अपनी फिल्मों के साथ किया।
ऐसे में हो सकता है कि सालार में yash एक कैमियो करते हुए नजर आए। फिलहाल इसकी अभी तक कोई ऑफिशियल पुष्टि नहीं हुई, लेकिन जो भी ऐसा लग रहा है कि प्रशांत नील ने KGF 3 और इसके आने वाले सभी पार्ट्स के लिए तगड़ा मास्टर प्लान तैयार कर लिया है। प्रशांत नील ने KGF 2 की शूटिंग से पहले ही सलार की शूटिंग भी शुरू कर दी थी। इसका बजट भी KGF 2 के बजट से दुगना बताया गया है। विजय किरंदूर ने इस फिल्म को लेकर बताया था कि सालार के चक्कर में KGF 3 के स्क्रीन प्ले और डायलॉग का काम बाकी रह गया। तो ऐसे में इस समय बड़ी बात यही निकल कर आ रही है कि भैया KGF को करीब 1 या 2 में नहीं, 3 में नहीं, पूरे के पूरे 5 पार्ट्स में बनाया जाएगा। तो ये भाई KGF के फैंस के लिए तो एक बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ सालार के बारे में जो बात निकल कर सामने आई है वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है। आप लोग इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।